भी राव बहादुर सिंह जी की बातचीत हुई है कांग्रेस से, वो अटेली की टिकट है उनको विधानसभा की दे देंगे और इस टिकट में ये दान सिंह जी की सपोर्ट करेंगे। ऐसी बातें ग्रुपों में सोशल मीडिया पे चल रही थी। दो दिन के कार्यक्रम स्थगित करना और फिर जो एक रैली बड़ी करनी थी वो भी आपने कैंसिल कर दी। दोस्तों, चुनावी माहौल है और कहीं सोशल मीडिया पे वायरल चल रहा था कि jjp पार्टी से राव बहादुर सिंह चुनाव नहीं लड़ेंगे। ऐसी ग्रुपों में अफवाह थी, सोशल मीडिया के अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे बातें चल रही थी। उसके बाद शाम को राव बहादुर सिंह जी ने प्रेस के सामने आके बताया कि नहीं, ये विरोधियों के द्वारा फैलाई जा रही गलत खबर है, मैं चुनाव लड़ूंगा और जैसा मैंने कहा था चार लाख बीस हजार वोटों से मैं जीत दर्ज करूंगा। तो ऐसा क्यों चल रहा है, क्यों दूसरे जो विपक्षी है या कोई और दल है वो ऐसी अफवाह क्यों फैला रहा है, वो सारी बातचीत जानने के लिए हमारे साथ jjp से प्रत्याशी जो राव बहादुर सिंह जी हैं वो हमारे साथ हैं। इनसे बातचीत करेंगे कि क्या पूरा मामला था, किस प्रकार से ये बात चली और कैसे ये खत्म हुई। तो बातचीत करते हैं, राव बहादुर सिंह जी हमारे साथ। जी नमस्कार सर।
नमस्कार, पहले तो मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि आप सुबह सुबह आकर के और मेरे विचार लेने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
अभी लगातार गांव में चल रहे थे, कैसे हैं आप? इधर आ जाएं सर।
बिल्कुल बहुत ही बढ़िया। गांव का तो आपको पता है रिस्पॉन्स है जिस प्रकार का, मैंने एक महीने से, पिछले एक महीने से मैं गांव में गया, तकरीबन 500-600 गांव मैंने निकालने का काम किया और जिस प्रकार का रिस्पॉन्स मेरे को मिल रहा है, आज भी मैं कह सकता हूं कि ये तो आज आए हैं, कल कांग्रेस का कैंडिडेट आया है और कुछ दिन पहले बीजेपी का आया था धर्मवीर जी।
जी। जी, जी, जी।
धर्मवीर जी तो वैसे नहीं जाता कि उसका तो गांव में कभी गया है नहीं तो विरोध है। और अभी रावदान सिंह दो दिन पहले उसको कैंडिडेट कांग्रेस ने बनाने का काम किया है, तो रिस्पॉन्स तो एक तरफा है, मेरी तरफ है, सारे लोग मेरे साथ में हैं और मैं ये बात दावे से कह सकता हूँ अब की बार भी हम चार लाख बीस हज़ार वोटों से जीतेंगे। ये लोग कभी गए ही नहीं, चाहे दान सिंह की बात करें चाहे धर्मवीर जी की बात करें, ये एक भी दिन पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी में मैं दावे से कह सकता हूँ कि कहीं भी अगर महेंद्रगढ़ भी हमारी ये विधानसभा की जो आपकी कॉन्स्टिट्यूंसी है, इसमें भी राव दान सिंह नहीं, मेरे बड़े भाई रामकुमार जरूर जाते हैं, लेकिन इन्होंने कभी भी जाकर के बाप बेटे ने एक भी जगह जाकर के किसी के दुख सुख में या विकास के काम में कोई काम करने का काम नहीं किया।
जी।
धर्मवीर जी का भी वही हाल है, दस साल आपके बीच में आपके सांसद रहे और एक दिन भी गए नहीं। तो मैं कोई झूठ नहीं बोल रहा, हम चार लाख बीस हजार वोटों से यूं जीतेंगे कि यहाँ के लोग अब की बार आपको वोट देने का काम करेंगे, क्योंकि आप इनके बीच में रहे हो। और इस इलाके में ये बात मैं दावे से कह सकता हूँ कि यहाँ के लोग अब इतने भोले नहीं हैं, जो लोग इनके पास में जाएगा नहीं उसको वोट कैसे डालेंगे? ये अपने आप में कल जो वीडियो दे रहे थे, जिस प्रकार का सोशल मीडिया पर चला रहे थे, ये दोनों के दोनों लोग घबराए हुए हैं। अगर हम किस प्रकार से जाएं, बहादुर सिंह के ऐसी बयानबाजी करवा करके और हमें एक बढ़ने का मौका मिल जाए। मैं भी कल देख करके हैरान रह गया, लोगों का मेरे साथ में जो प्यार था, उन्होंने मेरे से पूछा कि आप कर क्या रहे हो? मैं को कोई ऐसी बात नहीं, हम चुनाव लड़ेंगे और दो तारीख को सवा बारह बजे हम फार्म जमा करवाने का काम करेंगे। कुछ लोगों ने ऐसी भी अफवाह उड़ाने का काम किया, कुछ ने अपना सारा पोस्ट प्रोग्राम पोस्टपोन कर करके। मैं इनसे एक बात पूछना चाहता हूँ, मैं पिछले एक महीने से, और बल्कि एक महीने से नहीं, पिछली चार साल से, और चार साल के बाद में भी नवंबर से लेकर के आज तक मैं लोगों के बीच में रहा हूँ। इनसे कोई ये सवाल करे आज ये जिस प्रकार की एक टीम बना करके, और जिस प्रकार से मैं ये कहूँ कि एक तो H और एक डबल डी, तीनों की पहले भी 2004 से लेकर के आज तक इनकी पार्टनरशिप है, और पार्टनरशिप में काम कर करके अब इनको ये डर सताने लगा, चाहे बीजेपी के लोगों की बात करें, चाहे धर्मवीर जी की बात करें, चाहे दान सिंह की बात करें, चाहे माननीय हमारे भूपेंद्र सिंह हुड्डा की बात करें, इनकी एक तिगड़ी है। और तिगड़ी कर करके जब सारे लोग ये बात करने लगे कि अब की बार तो बेचारा भादरिया ने वोट गिरने का काम करेंगे, इस बात को लेकर के राव दान सिंह को सिर्फ मेरे यहाँ के इलाके के वोट काटने के लिए इसको पेश किया गया। लेकिन मैं दावे से कह सकता हूँ कि राव दान सिंह को अभी दो तीन दिन पहले आया था, और वो भी कहीं गुड़गांव से, कहीं रेवाड़ी से, पूरे हरियाणा की एक गाड़ी, एक ड्राइवर, दो आदमी आए और इतना यहाँ दिखा करके चले गए कि मेरे पास में बहुत कुछ है, बहुत बड़ा जमला तमला है। ऐसे तो अगर मैं करूं तो मेरे पास में तो मैं ये कहूँगा कि मैं एक मिनट भी लगा, अगर एक जबान दूं तो से तो दस गुना आदमी भी इकट्ठा कर सकता हूँ, गाड़ियाँ भी इकट्ठी कर सकता हूँ। लेकिन जो प्यार आपके साथ में वो आपको मिलेगा, अब की बार हम जीतेंगे, मैं दावे से कह सकता हूँ। ये दोनों कितना भी जोर लगा लें, दोनों को हराने का काम करेंगे।
ऐसा क्या डर लग रहा है इनको जो अफवाहें फैला रहे हैं, या किस पे आपको शक लगता है जो कह रहे हैं कि बहादुर सिंह चुनाव नहीं लड़ेगा? क्या मामला क्या चल रहा है फिर ये?
मैं एक बात कह सकता हूँ, ये बड़ी भूल खा रहे हैं। अब की बार मैं चुनाव जीत रहा हूँ और ये डर के मारे, डर इनको सता रहा है। किसी प्रकार से बहादुर सिंह को लोगों के में कमजोर किया जाए, लेकिन लोग मुझे जानते हैं, मैं लोगों को जानता हूँ। जिस प्रकार का हमने पिछली चार साल से और पिछले छः महीने से बराबर बराबर लोगों के बीच में रहे, और मैं समझता हूँ कि अब की बार ये प्यार मिलेगा। और जहाँ तक मैं एक बात कहता हूँ, अब कि ये मेरे ख्याल में हमारे इलाके के लोग भूल नहीं खाएंगे। अगर इनको वोट डालेंगे तो ये तो असली डीसी तो है ही, और मैं उनके बीच का हूँ, जो इनके बीच में बैठा हूँ, मैं उनका अपना बेटा पोता भाई हूँ। तो मैं समझता हूँ कि अब वो अनपढ़ जनता नहीं है, यहाँ की जनता अब हमने पढ़ा दिए हैं। यहाँ के आईएएस बन रहे हैं, आईपीएस बन रहे हैं, डॉक्टर हैं।
सर ये बातें चल रही थी कि भाई राव बहादुर सिंह जी की बातचीत हुई है कांग्रेस से, वो अटेली की टिकट है उनको विधानसभा की दे देंगे और इस टिकट में ये दान सिंह जी की सपोर्ट करेंगे। ऐसी बातें ग्रुपों में सोशल मीडिया पे चल रही थी।
जहां तक बात अटेली की करें, चाहे किसी भी प्रकार की कोई भी बात करें, मैंने एक बात, अगर जब मेरे को चुनाव विधानसभा का लड़ना होता तो पहले मेरे को कांग्रेस ने कह दिया था कि हम आपको विधानसभा का चुनाव जहां चाहोगे वहां से लड़वाने का काम करेंगे।
जी।
लेकिन मैंने एक ही बात कही थी कि मैंने लोगों से वादा कर रखा है, चाहे रिजल्ट, मैं तो कहता हूँ कि मैं मेरी समझ से तो मैं चार लाख बीस वोट हज़ार वोटों से जीतूंगा, लेकिन फिर भी हो सकता है रिजल्ट पता नहीं किस प्रकार से बदल जाए, लेकिन मैं चुनाव लड़ूंगा क्योंकि लोगों से मैंने वादा कर रखा है, वो पूरा करने का काम करूंगा।
फिर दो दिन के कार्यक्रम स्थगित करना और फिर जो एक रैली बड़ी करनी थी वो भी आपने कैंसिल कर दी।
दो दिन का कार्यक्रम मैंने इसलिए किए थे, एक तो हमें बड़ी रैली करनी थी और आज का दिन मुझे सालासर जाना था और कल का दिन मुझे उस रैली के लिए कहीं न कहीं टेलीफोन कर करके अपने आदमियों को बताना भी था, तैयारी भी करनी थी, उसको लेकर के हमने पोस्टपोन कल ही किए थे।
तैयारी करनी थी। जी।
और आज का मुझे बाबा सालासर के खाटू श्याम जी का जाना था, दो दिन का प्रोग्राम इसलिए किया था। रैली की जहाँ तक बात है, हमने आईटीआई मैदान सरकार से हमने प्रार्थना की, उन्होंने हमारे को आईटीआई मैदान दे दिया था, लेकिन उन्होंने बाद में देखा जब हमारा टेंट गया तो उन्होंने कहा कि ये जगह तो सरकार के मुताबिक यहाँ आप रैली नहीं कर सकते। उन्होंने मेरे को भी बताया कि जी हमने गलत आपको दे दी थी परमिशन। उसको लेकर के जो जगह दी गई थी वहाँ हमारी भीड़ अच्छे तरीके से नहीं जुड़ पाती, इसलिए हमने फैसला लिया कि अगला जो प्रोग्राम होगा डिस्ट्रिक्ट वाइज, डिस्ट्रिक्ट स्तरीय, जिला स्तरीय रैलियां हम वहीं जाकर के करने का नॉमिनेशन के बाद में करेंगे।
नॉमिनेशन के बाद करेंगे। अभी नॉमिनेशन कब करेंगे आप?
कल करेंगे दो तारीख को और सवा बारह बजे।
मतलब सो सारी बातों की एक बात निचोड़ ये है कि चुनाव कुछ भी हो जाए लड़ेंगे।
चुनाव कमाल है, लड़ेंगे लड़ेंगे लड़ेंगे। चुनाव मेरे ख्याल में कहीं तीन बार मैं ये कहूँ, जिस आदमी को वोट कैसे देंगे। मैं तो सभी साथियों से एक बात करना चाहता हूँ, 2004 में मेरे पास में लोग आए, मैंने उनकी बात मान करके नारनौल चुनाव लड़ा और फिर 2009 में मेरे पास में लोग आए, मेरे को टिकट मिली, मैंने उनकी बात मान करके नांगल चौधरी लड़ा और फिर 14 में मेरे को टिकट मिली, 14 दिन में रहा, मैंने कहा नहीं मैं किसी को हराने के लिए नहीं, और मैंने चुनाव छोड़ा और वो आपके बीच में अपने चीतलांग की हमारी एक मैडम थी, उसको टिकट पार्टी ने देने का काम किया। तो अब मैं ऐसी गलती खाऊंगा नहीं, अब की बार चुनाव लड़ूंगा, क्योंकि पहले मेरे ऊपर कलंक लग रहा है तो उस कलंक को धोने का भी काम करेंगे दोनों, चाहे राव दान सिंह की बात करें चाहे धर्मवीर की बात करें, इनको हराने का भी काम करेंगे।
कल एक गांव में दान सिंह का बेटा गया था अक्षत सिंह, उसका भी गांव में विरोध हो रहा था।
मैं तो कहता हूँ विरोध बोलने से नहीं, इनको तो सबक सिखा करके इनका विरोध नहीं करना चाहिए, अंदर से वोट की मार करें ताकि आने वाले टाइम में हर राजनीतिक लोगों को पता लग जाए, हाँ वास्तव में लोगों के बीच में नहीं जाओगे, लोगों का काम नहीं करोगे, तो ऐसे ही लोग आपको सबक सिखाने का काम करें।
ये तो आए ही टिकट मिलने के बाद है।
ये टिकट मेरे ख्याल में ये टिकट मिलने के बाद में और पीछे अगर ये 25 साल से था, जब इसके पास में ये दोंगड़ा, बेवड़, ये सारे गांव हमारी महेंद्र कॉन्स्टिट्यूंसी में होते थे, और पिछली बार 9 से जब से गए, जब से भी एक दिन भी नहीं गया उन गाँव में।
जी।
इसको पहले भी तो लोगों ने जिताने का काम किया, जैसे नौताना की बात करें, चाहे श्याणा की बात करें, चाहे सेलंग की बात करें, ये सारे गांव इसी महेंद्र कॉन्स्टिट्यूंसी में थे। ये एक दिन भी नहीं गया। मैंने पूछा है लोगों को, आपके बीच में आया, बोले नहीं। तो मैं समझता हूँ कि अब की बार लोग इनको दोनों को सबक सिखाने का काम करें।
और अब की बार बहादुर पार वाली बातें चल रही हैं।
बिल्कुल मैं पार नहीं, 4,20,000 वोटों से जीतूंगा।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
धन्यवाद।
जैसा आपने देखा कि जितनी भी बातें चल रही थी सोशल मीडिया पे उन सबको नकार दिया है। राव बहादुर सिंह जजपा पार्टी से चुनाव लड़ेंगे और कल सवा बारह बजे नारनौल में अपना नॉमिनेशन करेंगे। उसके बाद आपके बीच में आएंगे और लगातार बड़ी रैलियां करेंगे। इस खबर को लेके आपको क्या लगता है, किन लोगों द्वारा ये फैलाई गई कि वे बहादुर सिंह चुनाव नहीं लड़ेंगे? कौन चाहता है, किसको डर है कि बहादुर सिंह जीत रहा है? इस वीडियो पे कमेंट करके बताएं और शेयर करें और लगातार देखते रहें India News 16। नमस्कार, धन्यवाद।